Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल IndiaBuddy में। स्टूडेंट्स, एक बड़ी न्यूज़ आ रही है कि फरवरी का जो सेशन हुआ आपका JEE Mains का, उसके Cutoff बढ़ सकते हैं। एंड अगर इसके Cutoff बढ़ेंगे तो ये इनडायरेक्टली आपके मार्च, अप्रैल एंड मई के सेशंस को बेसिकली ये अफेक्ट करेगा। तो पूरा डिटेल मैं इस वीडियो में लेके आया हूँ और हम इसको देखते हैं कि ये क्या है। अगर आप देखेंगे ये इंडियन एक्सप्रेस का न्यूज़ है और इसमें बोला गया है the NTA JEE Mains 2021 February session cut off likely to go up says the expert. और इस बात को मैं भी सपोर्ट करता हूं क्योंकि मैंने जब मेरे स्टूडेंट से बात की तो उनके थ्रू मुझे मालूम पड़ गया कि पेपर बहुत ज़्यादा ईजी बोला जा रहा था। तो अब आपको इस वीडियो में मालूम पड़ेगा कि आपने जितना क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है आपके कितने परसेंटाइल हो सकते हैं। तो पूरा हम अब इस वीडियो में देखने वाले हैं। एंड प्लीज़ इस वीडियो को आप शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ क्योंकि उनको भी इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो आगे बढ़ते हैं। अब हम यहाँ पे देखेंगे, अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि last the, the cut off are expected to slightly higher than the last year cut off at 90.37। अब यहाँ पे 90.37 की जो Cutoff की बात की जा रही है वो है बेसिकली JEE जो आपके टोटल स्कोर के बारे में। अब कुछ स्टूडेंट्स बोलेंगे कि सर अगर मुझे 100 marks मिले हैं या मुझे 120 मिलने के चांसेस है या मुझे, uh, 114 मिलने के चांसेस है तो मेरा ये बेसिकली परसेंटाइल क्या रहेगा। तो हम पूरा इस वीडियो में देखने वाले हैं, इसमें पूरा अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो अगर आप इसको देखते हैं तो यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छे से बोला गया है कि जो पेपर हुआ वो पूरा कंक्लूड हुआ, उसके बारे में इन्होंने बताया कि जो स्लाइटली अप होगा उसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है marks के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यहाँ पे बेसिकली एक प्रोफेसर रॉय है एंड जो कोलकाता के इंस्टीट्यूट है एंड उन्होंने बोला है the cut off for the general category may vary between 90 to 100 while the reserve category के जो Cutoff रहेंगे वो 60 टू 70 रहेंगे and candidate scoring around 200 can expect the percentile between 90 to 100। आप समझ सकते हैं 200 marks out of 300। आपको मालूम होगा पहले कुछ स्टूडेंट्स लोग रहे जिनको 100 भी मिला था या 120 भी मिला था, उनके परसेंटाइल काफ़ी हाई चले गए थे। बट यहाँ पे इस बार का पेपर बहुत सिंपल आया था। अगर आप केमिस्ट्री का पेपर देखोगे बहुत ज़्यादा सिंपल आया था, मैथ्स थोड़ा सा लेंदी था बट फिजिक्स भी ठीक ठाक ही था। तो उसमें स्कोरिंग जिन बच्चों ने पढ़ाई किया उनको स्कोरिंग करना बहुत आसान हो जाएगा, उनके लिए काफ़ी अच्छा तरीका था। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके Cutoff बहुत ज़्यादा हाई हो सकते हैं एंड परसेंटाइल जो आप लास्ट ईयर के हिसाब से अगर आप देख रहे हो कि मान लीजिए कोई बोलेगा कि मुझे 120 मिला तो मेरा क्या परसेंटाइल होगा, तो आप लास्ट ईयर के हिसाब से मत चलिए। एंड अगर आपने फरवरी का पेपर दिया है और अगर आपने नहीं भी दिया और आपका पेपर अच्छा भी गया तो फिर भी आप मार्च, अप्रैल, मई के लिए ट्राई कीजिए क्योंकि ये पेपर सिंपल आ रहा है तो सबको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स, प्लीज़ आप मार्च, अप्रैल और मई का भी पेपर दीजिए एंड इस वीडियो को आप शेयर कीजिए। बहुत बड़ी न्यूज़ है, बहुत सारे बच्चों को इन सब चीज़ के बारे में नहीं मालूम। और आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको ऐसे बहुत सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।